News India पर बातचीत करने के लिए डॉक्टर Subramanian Swamy हमारे साथ मौजूद हैं और आज दो अहम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। एक जो माया नगरी से जुड़ी हुई खबर है, यानी कि जो एक फिल्म है Akshay Kumar की, उसको लेकर के एक विवाद हुआ है Ram Setu, जिस पर उनको नोटिस भेजा है डॉक्टर Subramanian Swamy ने। इसके अलावा हम बात करेंगे मंदिर से जुड़ा मसला, जो कि तमिलनाडु का ये मामला है, सरकार को नोटिस हुआ है। सबसे पहला सवाल, जिस तरीके से Akshay Kumar की जो फिल्म आ रही है Ram Setu, आने से पहले विवादों में है, ऐसा क्या आपने नोटिस भी भेज दिया?
नहीं, वो करना है तो आ, इसको रोकना है, दिखाने के बाद केस डालना तो कोई अर्थ नहीं है। झूठ, झूठा प्रचार करना और वो भी देश के जो आ, सत्ता में बैठे हैं उनकी चापलूसी करना, ये, ये Akshay Kumar भाटिया, उसका पूरा नाम Akshay Kumar भाटिया है और कनाडा का नागरिक है, यानी वो पासपोर्ट उसने बदल दी थी और वो इस प्रकार से Ram Setu का आ, एक, ये, एक प्रोपगेंडा करना किसी राजनीतिज्ञ के पक्ष में, ये तो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा पाप है।
फिल्म में क्या कमियां आपने पकड़ी, और इसके अलावा क्योंकि अभी रिलीज भी होने जा रही है, आठ लोगों को भी उसमें नोटिस किया आप लोगों ने Akshay Kumar के साथ।
हाँ हाँ, नहीं, मैं तो आ, क्योंकि सरकार उसके साथ है तो रिलीज़ करने में कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिर उसके बाद हम जो केस डालेंगे उसमें तो आ, जो नुकसान हुआ है, जो डैमेजेस हुए हैं, जो अपमान हुआ है, आ, ये सारी जिसको डेफेमेशन हम अंग्रेज़ी में कहते हैं, ये चीज़ें आएगी, उनके ऊपर केस जारी होगी और उस केस में उनको आना पड़ेगा और उनकी वकीलों को बताना पड़ेगा। हम तो आ, इसको आखिर तक ले जाएंगे। आप तो जानते हैं कि मैं एक बात शुरू करूंगा तो छोड़ता नहीं हूँ। हाँ, क्षमा मांग ले वो तो अलग बात है। मैं <clears throat> एक दूसरा भी एक प्रोड्यूसर है, वो हमारे सत्यपाल सत्या सबरवाल जो ये सारी लीगल काम कर रहे हैं, वो मेरे यहाँ पहले स्टूडेंट थे और फिर मेरे इंटर्न बने, फिर अब मेरे साथ काम कर रहे हैं हमारे लीगल टीम में। आ, उनसे वो बातचीत चल रही है कि क्या हम कौन सी ऐसी चीज़ नुक्स है जिस या गलत फ्रेम्स हैं जिसको बदलना है।
स्वामी जी, एक चीज़ मैं समझना चाहूँगा, जो नोटिस आपने भेज दिया है, क्योंकि फिल्म की जो अपकमिंग आने वाली है, वो क्या वो रोका भी जा सकता है? प्रावधान है?
रोका भी जा सकता है, बट मैं तो आ, उस पर अभी विचार नहीं किया है, क्योंकि वो सुधर जाएं तो फिर मैं क्यों अभी रोकने की बात।
माफी मांग लेंगे तो आप छोड़ देंगे?
नहीं, माफ़ी नहीं, वो फिल्म को बदलना पड़ेगा। जो झूठ बोला है उस झूठ को हम माफ़ी से नहीं होगा, वो फिल्म को बदलना होगा। और यानी कह सक क्या, यानी अपनी सफाई में कह सकते हैं कि मैं अज्ञान में मैंने कर दी, जिन लोगों ने मुझे बताया मुझे गुमराह कर दिया, इस प्रकार से। बट इस देश में कोई है जो नहीं जानता कि Subramanian Swamy Ram Setu को बचाया, Ram Setu को अब उसको राष्ट्रीय धरोहर बनाने में लगे हुए हैं, ये तो सारा देश जानता है। तो ये तो जानबूझकर हुई है, ये चापलूसी जो है, इससे राम का भी नाम ये दूषित कर रहे हैं और यानी उससे पाप होगी उनको। और मैं समझता हूँ कि हमारे देश में भविष्य में इस प्रकार से अंग्रेज़ों ने भी हमारे इतिहास को उल्टा सुल्टा करके अब सब हमारे बारे गलत फहमी है कि आर्यन है, कोई द्रविडियन है, सब बकवास है।
एक और आज बड़ा हुआ है मामला सुप्रीम कोर्ट में, तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी हुआ और आप बहुत दिन से इस केस को देख रहे थे मंदिरों के नियंत्रण को लेकर के, क्या कहा कोर्ट ने सर?
मैं मैं तो सोच रहा था कोई और इसको उठाएगा, बट सब डर गए। वो डीएमके सरकार से तो <laughs> बहुत लोग डरते हैं, बट मैंने तो उनका गवर्नमेंट ही डिसमिस किया जब मैं चंद्रशेखर के काल में मंत्री था। <laughs> तो मैं तो जानता हूँ इनका मापदंड पहले ही ले लिया मैंने। ये जो एक लहर चल रही है तमिलनाडु में कि जो भक्त लोग हैं, जो हिंदू अपने को मानते हैं, जो मंदिर जाते हैं, उनको डरा के रखो, और जितने लोगों को एक कि हम भगवान में विश्वास ही नहीं करते, उसको इसको अंग्रेजी में एथिस्ट कहते हैं, वो बना दे। ये एक डीएमके का पुराना अंग्रेज़ों के काल से, अंग्रेज़ों ने ही बनाई थी डीएमके को, और वो उस काल से चल रही है। अब मंदिरों में सरकार का क्या हिस्सा है? हमारी संविधान में इतना ही है, और मेरे एक दो जजमेंट्स भी हैं सुप्रीम कोर्ट के कि यदि कोई वित्तीय गड़बड़ हुई है तो सरकार अपने टीम बैठा करके उसको सुधार के फिर वापस का वो डिपार्टमेंट को कर देना चाहिए। परंतु जहाँ तक अर्चका है या पुजारी है या पूजा है, इस पर हस्तक्षेप कोई कर नहीं सकता। ये मूलभूत अधिकार है हिंदुओं की। और हमारे देश में सिर्फ हिंदुओं के मंदिर में सब घुस रहे हैं। अब आ, कोई चर्च में अभी तक एक में भी नहीं गए, मस्जिद में एक में भी नहीं, वक्फ बोर्ड का एक भी ये जांच नहीं हुई। तो ये हमारे हिंदुओं को, क्योंकि हम लोग सभ्य लोग हैं जो शांति चाहते हैं, तो उसका फ़ायदा उठाकर ये लोगों को दबाने में लगे हुए हैं। तो मैंने ये पेश किया है कि नंबर वन, ये सारे जो सरकार के नियंत्रण में मंदिर हैं उनको मुक्त कराइए, छुड़ छुड़वाइए। और दूसरा है कि जो इन्होंने आ, आ, जिसको आ, आ, पुजारी हम कहते हैं, उनको जो निर्बंधन, उनके ऊपर जो अंकुश लगाई है, उनके उनको विश्व यानी विवश की है कि वो इस प्रकार से प्रार्थना करेंगे, उस प्रकार से प्रार्थना करेंगे, आ, और उसमें मुसलमान वो ये जो पुजारी है वो ब्राह्मण है या ये, अरे जो भी पुजारी बनता वो ब्राह्मण ही है। कहाँ ब्राह्मण क्षत्रिय ये सब पैदा होते हैं, वो तो गुणों से बनती है, वो तो गीता में कृष्ण भगवान ने कहा है। तो ये एक देश विरोधी जो मंशा है डीएमके का, उसके विरुद्ध में मैंने केस किया, आज नोटिस इशू किया और इसको जब तक केस चलेगी तब तक डीएमके की सरकार के हस्तक्षेप हो नहीं सकता, जिसको स्टे कहते हैं, एक रोक, वो भी रखने के लिए नोटिस चलेगी और उसके बाद सुनवाई होगी एक दो हफ्ते में।
एक आखिरी सवाल, आज असदुद्दीन ओवैसी ने एक बयान दिया कि देश के अंदर आ, क्या मुसलमानों को परमिशन लेनी पड़ेगी नमाज पढ़ने के लिए, क्योंकि अभी उत्तर प्रदेश में कार्रवाई की गई, घरों में नमाज हो रही थी, उनका कहना है। तो ओवैसी ने इस बात को बोला कि अब नमाज पढ़ने के लिए परमिशन लेनी पड़ेगी।
<laughs> घर के अंदर नमाज कोई पढ़ेगा तो परमिशन कौन कौन ढूंढते जाएगा कि किस घर में हो रहा है। अब देखिए, कई बात ऐसी होती है, माइक्रो, ये जो माइक्रोफोन होती है और ये जो आवाज़, हाँ स्पीकर होती है, वो सारा समाज को उसकी नींद खराब करती है। तो उसमें हम त्यौहार में एक छोड़कर एक दो जो हम हिंदुओं को भी नहीं करने देते और क्रिश्चियन को तो सवाल ही नहीं आते, क्रिश्चियन में हो सकता है बट बाद में नहीं होता है। तो इसीलिए उनको भी सोचना चाहिए भाई, आ, ये हमने जब देश की बंटवारा की थी उसमें जो पाकिस्तानी जो मुसलमान थे उस समय इंडिया में, वो, वो यानी एक शुद्ध देश चाहते थे जिसमें मुसलमान का ही चलेगा। और आ, अब हम लोगों ने फिर से एक संविधान बनाई थी, उसमें तालमेल होना चाहिए। तो इसीलिए आ, कोई नमाज पढ़ने को रोक नहीं सकता, परंतु आप आ, सबकी नींद खराब करोगे तो फिर उस पर अंकुश लगेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरामैन मनीष के साथ गौरव मिश्रा, न्यूज़ इंडिया, दिल्ली।